यहाँ पर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रहा है और वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने आधार लिंक करने की जो डेडलाइन थी उसे यहाँ पर फैसला आने तक बढ़ा दिया है। इससे यहाँ पर आम आदमी को काफ़ी बड़ी राहत यहाँ पर देखने को मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने आधार लिंक करने की जो समय सीमा थी वो यहाँ पर फैसला आने तक बढ़ा दिया है। यहाँ पर इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि फैसला आने तक बैंक अकाउंट, मोबाइल फोन और पासवर्ड की अनिवार्य आधार लिंकिंग की समय सीमा को यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है। तो आप यहाँ पर ये ध्यान रखिए, बैंक अकाउंट हो या फिर हो मोबाइल मोबाइल फोन या हो पासपोर्ट, तो अब यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी राहत है जिन्होंने अभी तक यहाँ पर अपना आधार को लिंक नहीं कराया था। अब देखने वाली ये बात है कि बैंक अकाउंट और मोबाइल नंबर से आधार लिंक करने की जो प्रोसेस था वो यहाँ पर 31 मार्च यहाँ पर तय की गई थी सरकार की तरफ से। और हम अभी ही बात कर रहे थे कि यहाँ पर म्यूचुअल फंड में भी 31 मार्च 2018 तक बाकी सबके जैसे ही आपको यहाँ पर लिंक कर लेना है। लेकिन अब यहाँ पर यह फैसला आ रहा है कि समय सीमा जो है वो यहाँ पर बढ़ा दी गई है जब तक यहाँ पर फैसला नहीं आता है, चाहे बात करें हम बैंक अकाउंट की, चाहे बात करें हम मोबाइल फोन की, या फिर हम यहाँ पर बात करें पासपोर्ट की। तो 5 जजों की बेंच ने यहाँ पर यह फैसला किया है और उन्होंने ये बताया है कि सब्सिडी को छोड़कर बाकी सेवाओं के लिए भी सरकार जो है आधार नंबर पेश करने का दबाव नहीं डाल सकती है। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि आधार से जोड़ने की जो समय सीमा है वो यहाँ पर बढ़ा दी गई है। बैंक खातों और मोबाइल नंबर के लिए भी ये डेडलाइन बढ़ी है। तो आपका क्या सोचना है इस बारे में मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ये वीडियो को कर दो लाइक, करिए शेयर। इसके साथ साथ अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर म्यूचुअल फंड और बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपसे अपने किसी और वीडियो के साथ में।